रानो चुडिया और टुनु चुड़े की एक ही बेटी थी गुडिया एक दिन टुनु चुड़ा रानो चुडिया से कहने लगा रानो अब हमारी बेटी जवान हो गई है मैं चाहता हूँ जो पैसे हमने जोड रखे हैं उसका जहेज खरीद लें आइस्ता इस्ता उसकी सारी चीजें बन जाएंगी जी बिल्कुल टुनू जी आप बिल्कुल ठीक कहते हैं मैं भी यही सोच रही थी कि हम दूसरे जंगर जाकर उसका जहेज फरीद कर ले आए तुम वो पैसों वाला थेला निकाल कर बाहर रखो मैं जरा अपने हमसाए कालू से पूश कराता हूँ वो बहुत चीजों के भाव अच्छे से कर लेता है तुनू चुड़ा कालू कब्रे की तरफ जाता है चाके उससे मशुरा करे और उससे लेकर बाजार जा सके इस चीजें खरीदने के लिए अरे आओ आओ टुनू खेर तो है इतनी सुपा सुपा कोई परेशानी तो नहीं है न यार टुनू नहीं यार कालू परेशानी की बात नहीं है मैं चाहता था कि तुम मेरे साथ दूसरे जंगल चलो कुछ सामान करीदना है गुड़िया का अच्छा जोहाईز के समान की तो बहुत पैसे लगते यारा तुम्हारे पस इतने पैसे हैं जो जोहीज करीद ओगे बत्या हां बले वक्तों में मैंने और गुर्या की माने कुछ पैसे जोड़ रखे हैं मैं चाह रहा था कि तुम चीजों के भाव अच्छे से कर लेते हो तो मेरे साथ बाजार चलो ताके कुछ सामान करीच सके ठीक है ठीक है तुम जाकर सो जाओ सुबा हम चलेंगे आज तो बहुत राश होता है बाजार में तुनू चिड़ा कालू कव्वे से बात करके बेफिकर होकर घर की तरफ लोटाया उसे कालू पर बहुत ज्यादा एक्तवार था अरे वा कालू जी देखो सही इसरा मों मिशनी और तुनू मिशनी के काम पैसे जोड रखे है पिर शाम होते ही कालू कव्वे ने मास्क लगा लिया और गोई उसे चोरी के तरीके समझा रही थी कालू शाम होते ही अपने घर से निकल गया और जल्दी से गुड़िया और उसके घर से वो पैसों का थैला उठा कर अपने घर को ले आया अगले दिन तुनू चिड़ा रानो से कहने लगा हम लुट गए हम लुट गए हम लुट गए टुनू जी हमारा वो पैसों का थेलाstar को या छोरी करके ले गया है मेरे बहुत नुड़ा है मुझे नहीं मिला टुनू चिड़ा तो ये सुनकर परेशान हो गया रा नो तो रोए जा रही थी उन दोनों की जिन्दगी भर की कमाई थी तुनू चिड़ा अपने नस्दी के हमसायों से पूछने के लिए घर से निकल आया यार खबूतन मेरे घर पे चोरी हो गई है मेरे जिन्दगी की कमाई लुट गई है मैंने अपनी बेटी के जहेज के लिए पैसे जमा किये थे कल रात कोई चोरी करके निकल गया तुमने तो नहीं देखा ओए यार ये तो बहुत अफसोस हुआ सुनके नहीं यार मैंने तो किसी को भी आते जाते ना देखा कबूतर से पूचकर टुनू चुड़ा जा रहा ताके उसे रास्पे में मिठू तोता नजर आया मिठू तुम रात बर जाकते हो क्या तुमने किसी चोर को मेरे घर की तरफ आते देखा वो मेरा पैसों का थैला ले गया है ओहो ये तो बहुत बुरा हुआ टुनू लेकिन यार मेरा रात पर जाकता हूँ पर मैंने तो किसी को नहीं देखा सबसे पूचतास करके मायू सोकर टुनू लोट रहा था कि उसे गोरी नजर आई किदर बिल रहे हो टुनू जी सुबा से कालू आपका इंतिजार कर रहे है किसी कमांपर नहीं गये आप आए ही नहीं मैं आ रहा था गोरी बेहन हमारी जिन्दगी भर की कमाई को ही ले गया है कोई चोर चक्का मिरे घर से चोरी करके चला गया है और हैरत की बात ये है किसी ने उसे देखा भी नहीं आते जाते गोरी दिल ही दिल में बहुत खुश हुई कि किसी को पता ही नहीं चला इस तरह बहुत से दिन गुजर गए और सब तकरिबन भूल ही गये थे एक दिन गुडिया नदी पर बैटी हुई थी तो वहाँ पर एक बहुत ही उबसूरत और अमीर चड़ा हाया उसने गुडिया को जंगल खुमाने के लिए कहा वो गुडिया को दिल ही दिल में पसंद कर बैठा और उसने गुडिया से शादी कर ली और वो अमीर चड़ा चिड़ा बगर जहेद के गुड़िया को बेया ले गया कुछ दिनों बाद कालू वो बैग लेकर बे चीजे खरीदने को निकला कि वो एक घर से टकरा कर किर गया और मर गया और वो बैग उड़ता हुआ दूर बैठे चिड़िया और टूनों के पास जा पहुंचा जिनकी अमानत थी उन्हें वापस मिल चकी थी और काले कब्डे को उसके बुरे कारनामों की सदा मिल गई